दोस्तों, Safed Balo ko Kala करने का एक ऐसा तरीका आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे आप केवल 1 मिनट में अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। बिना पैसे खर्च किए केवल 1 मिनट में आप अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। धोने के बाद भी आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इस नुस्खे में हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। यदि आपको किसी पार्टी में जाना है और आपके बाल सफ़ेद लग रहे हैं तो उस समय हमें लगता है अरे हम कैसे जल्दी से अपने बालों को काला कर लें, क्योंकि हमें तो बाज़ार के हेयर डाई का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो हमारे बाल, पूरे बाल ही सफ़ेद हो जाएंगे। और इस उम्र में जब हमारे कुछ कुछ बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हुए हैं दोस्तों, तब तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत काम आने वाला है। तो जहाँ जहाँ बाल सफ़ेद दिख रहे हैं आप वहाँ पर इसे अप्लाई कर सकते हैं। 100% यह इफेक्टिव नुस्खा है। रुई ली है, कॉटन बॉल लिया है दोस्तों, जैसे जो हम भगवान की रुई बत्ती बनाते हैं दोस्तों, बस वही रुई मैंने लिया है। सरसों का तेल डाला है एक दिए में, और जैसे आप भगवान के आगे दीपक जलाते हैं, रुई की बत्ती जलाते हैं दोस्तों, बस उसी तरह से आपको इस रुई की बत्ती को जलाना है। ये देखिए, तो आप चाहे तो दिया नहीं है तो आप एक स्टील की प्लेट में भी इसे जला सकते हैं। सरसों के तेल में आपको इस कॉटन बॉल को, इस रुई की बत्ती को अच्छी तरह से डिप करना है 2 से 3 मिनट। उसके बाद इसके एक्सेस ऑयल को निकाल देना। पूरा निचोड़ लिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसमें एक बूंद भी तेल नहीं है। तेल हमने इसलिए डाला है ताकि ये जो रुई है बहुत आसानी से जल जाए। अब हमें इस रुई की बत्ती को बहुत अच्छी तरह से जला लेना है दोस्तों। माचिस की सहायता से आप इसे जला लें। तो सरसों के तेल में मैंने रुई को डिप कर दिया था और बढ़िया अच्छा इसे जला लेना है। थोड़ा सा बीच में एक दो बार इसे पलट दें ताकि चारों तरफ से यह जल जाए। और इसे तब तक के जलाना है दोस्तों जब तक कि यह काला ना हो जाए। वैसे तो ये अपने आप ही जलकर काला हो जाएगा और अपने आप ही यह बुझ जाएगा। और बहुत ही अच्छा नुस्खा है, बहुत पुराने समय से इसका इस्तेमाल किया आता जा रहा है दोस्तों। Safed Balo को पुराने समय में कोई हेयर डाई थोड़ी होते थे दोस्तों, जो हमारी नानी दादी थे वो इसी नुस्खे का इस्तेमाल करते थे कि कहीं शादी में जाना है, कहीं पार्टी में जाना है, तब हम तुरंत अपने बालों को काला कैसे करें। इस नुस्खे को दोस्तों आप लगाकर, अ, हेयर वॉश करेंगे तो भी नहीं निकलेगा, पर जी हाँ दोस्तों, यदि आप शैम्पू का इस्तेमाल करेंगे तब यह निकल जाएगा। तो आपका उस समय का तो काम हो जाएगा। जब आपको पार्टी में जाना है, आपको शादी में जाना है, तो कम से कम 3-4 दिन आपके बाल काले ही रहेंगे। आप सादे पानी से सिर धोएंगे तो यह नहीं निकलेगा, परंतु शैम्पू के इस्तेमाल से निकलने का डर है, निकल ही जाता है शैम्पू के इस्तेमाल से। तो आप देख सकते हैं रुई की बत्ती बहुत अच्छी तरह से जल रही है। बस इसी तरह से जलाकर काला करना है, अपने आप ही बुझ गया। आप चाहें तो इसे बुझा भी सकते हैं क्योंकि हमें तो इसका काला पाउडर चाहिए। कोई साइड इफेक्ट का डर नहीं है दोस्तों, 100% वर्क करेगा। और जब हमारे कुछ-कुछ बाल सफ़ेद होना शुरू हुए, खासकर हमारे सिर में आगे आगे सफ़ेद जो हमारे बालों की एक, अ, परत सी दिखती है वो बड़ी गंदी लगती है और हमें लगता है जल्दी से बाल काले हो जाएं। तो बहुत ही अच्छा है, मैं खुद भी कई बार मैंने इसे ट्राई किया है क्योंकि कुछ कुछ बाल मेरे भी सफ़ेद होना स्टार्ट हो चुके हैं। और कभी भी केमिकल वाला हेयर डाई इस्तेमाल ना करें दोस्तों, बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होता है और पूरे के पूरे बाल सफ़ेद हो जाते हैं। तो ये नेचुरल नुस्खा है, कोई केमिकल नहीं है। अब आपको यहाँ लेना है एलोवेरा जेल। आप चाहें तो फ्रेश एलोवेरा की पत्ती से भी जेल ले सकते हैं। मेरे पास तो एलोवेरा की पत्ती है, पौधा लगा हुआ है, परंतु यहाँ पर अभी मैंने मार्केट वाला एलोवेरा जेल लिया एक चम्मच बस। ये देखिए हमारा घर का बना हुआ हेयर डाई बिल्कुल तैयार है। इसे आप अपने जहाँ जहाँ आपके सफ़ेद बाल दिखाई दे रहे हैं टूथब्रश की सहायता से या फिर इस तरह से जो हमारे आईलाइनर मस्करा का जो ब्रश होता है उसकी सहायता से आप इसे लगा सकते हैं। इसके अलावा एक तरीका और है दोस्तों, परंतु इस ये भी तरीका आपका तब तक के वर्क करेगा जब तक आप पानी से हेयर वॉश करेंगे। शैम्पू से हेयर वॉश करने पर यह निकल जाएगा, तो आपका उस समय का काम हो जाएगा। शादी पार्टी में जाना है, कहीं बाहर जाना है और बाल को काला करना है, आप इस पाउडर को बनाकर रखें। तो मैं तो हमेशा इस पाउडर को थोड़ा ज़्यादा ही बनाकर रखती हूँ कि जब भी कभी अचानक जाना पड़ता है तो थोड़ा सा लगा लेते हैं हम लोग एलोवेरा जेल के साथ मिक्स करके। और ऐसा नहीं कि आपको सिर धोना पड़ेगा, ऑयली होंगे बाल, एलोवेरा जेल लगाने से कभी भी हमारे बाल ऑयली नहीं होते। तो नारियल के छिलकों को मैंने इस तरह से जला लिया है, जितना भी आप चाहें तो ज़्यादा भी जला कर रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इतना ही जलाया है, ठंडा होने दे। अभी देख सकते हैं आप थोड़ी थोड़ी चिंगारी दिख रही है इसमें। और इसका जो काला पाउडर तैयार किया है दोस्तों, यही हमें चाहिए, यही हमारे सफ़ेद बालों को जड़ से काला करेगा। तो बस अब आपको इसका काले पाउडर का काम है। और ये देखिए अब थोड़ा ये ठंडा हो गया है, थोड़ी सी चिंगारियां कम होना शुरू हो गई हैं, तो थोड़ा ठंडा हो जाए फिर आपको इसे छान कर, छान लेना है। और इस पाउडर को किसी डिब्बी में स्टोर कर लें, आप अपने पर्स में रख सकते हैं। मान लीजिए कहीं बाहर जा रहे हैं, चार पाँच दिन का प्रोग्राम है, शादी में जा रहे हैं, तो बस इसी का एक छोटी सी चम्मच इस पाउडर को लें, थोड़ा सा एलोवेरा जेल में मिक्स करें और इस पेस्ट को अपने सफ़ेद बालों पर लगा लें। कोई डर की बात नहीं कि आपके बालों पर बुरा असर आएगा, इसमें बुरा असर आने वाली साइड इफ़ेक्ट होने वाली कोई भी चीज़ नहीं है दोस्तों। हंड्रेड परसेंट नेचुरल नुस्खा है जो कि आपके सफ़ेद बालों को केवल कुछ सेकंड में ही काला कर देगा। तो मैंने छन्नी से छान लिया ताकि मोटे-मोटे जो कण हैं वह निकल जाए और इस पाउडर को किसी डिब्बी में आप भर लें। केवल इतना ही पाउडर आपको चाहिए, आप चम्मच में देख रहे हैं इतना पाउडर का, काफ़ी है आपके बालों के लिए। बाज़ार का एलोवेरा जेल लें या फिर घर का जो फ्रेश पत्ती का एलोवेरा जेल है आधी छोटी चम्मच ले लें। बाल ज़्यादा सफ़ेद हैं तो एक चम्मच एलोवेरा जेल लें। कई लोगों के सिर्फ आगे आगे सफ़ेद होते हैं, कई लोगों के बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो गए हैं, तो इत, आप इतने अच्छे से इसे लगाएं कि जहाँ जहाँ आपके बाल सफ़ेद दिख रहे हैं वहाँ वहाँ पर आप उंगलियों की सहायता से लगा सकते हैं दोस्तों। आप चाहें तो हाथों में पॉलीथीन पहन लें, ग्लव्स पहन लें और बढ़िया अच्छा अपने सफ़ेद बालों पर लगा लें। तो बहुत ही अच्छा नुस्खा है।
कुछ सेकंड में ही आपके बाल बिल्कुल ही काले हो जाएंगे और इसे सूखने में टाइम नहीं लगता है। तो आप देख रहे हैं मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही इसे बना लिया है। ये देखिए, तो एक छोटी चम्मच एलोवेरा जेल में मैंने आधा चम्मच इस पाउडर को ले लिया है। अभी पहले मैं आपको हाथ में लगाकर दिखा रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से आप इसे लगाकर जहाँ जहाँ आपके सफ़ेद बाल हैं वह बिल्कुल काले हो जाएंगे। बस बढ़िया आपका उस समय का काम हो जाएगा दोस्तों। चार पाँच दिन अब आपको बालों को काला करने की ज़रूरत नहीं है। आप पानी से धोएंगे तो धोएंगे तो यह नहीं निकलेगा, शैम्पू से धोने से यह निकल सकता है। तो चलिए, मेरी बेटी आपको इसको अप्लाई करने का सही तरीका बता रही है। टूथब्रश ले लें, जो कि हम सबके घर पर होता है, कोई भी पुराना टूथब्रश ले। जहाँ जहाँ जो भी आपके बालों की लड़ है, जो भी बालों की छोटी छोटी प्लेट्स हैं, जहाँ पर सफ़ेद बाल दिखाई दे रहे हैं, बस उनमें आपको इस तरह से टूथब्रश में लेते जाना है। ये देखिए, कुछ इस तरह से लगाते जाना है बस। और इससे आपके बाल चिपचिपे नहीं होंगे, ऑयली नहीं होंगे, क्योंकि हमने इस पाउडर में एलोवेरा जेल मिलाया है, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। बालों को मजबूती देता है, बालों को सभी तरह के पोषक तत्व देता है और साथ ही हमारे बाल ना ऑयली होंगे और ना ही स्टिकी होंगे। तो आप आसानी से इसे लगाकर अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं और किसी भी पार्टी और शादी में आप अपने काले बालों के साथ जा सकते हैं। तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ मेरे चैनल tips Theatre को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो का ये तरीका कैसा लगा। तो बहुत पुराना तरीका है दोस्तों, हमारे पुराने समय से दादी नानी भी ये चीज़ें बताती थी कि इस तरह से वे लोग जो थोड़े थोड़े बाल सफ़ेद हो गए थे वहाँ पर इस तरह से बालों को काला करते थे। तो घरेलू नुस्खा है जो 100% वर्क करेगा। तो आपको भी जहाँ जहाँ आपके बाल सफ़ेद दिखाई दे रहे हैं, इस तरह से टूथब्रश की मदद से उस उस जगह पर आप इसे लगाते जाएं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।